नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूं आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो है केबीसी फैमिली वीक स्पेशल का रजिस्ट्रेशन कैसे करें। अगर आपको फैमिली वीक रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई भी डाउट है और अब तक रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं, इस वीडियो में लाइव रजिस्ट्रेशन करते हुए बताया गया है, देख लें और रजिस्ट्रेशन कर लें। और वीडियो में रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ एक डाउट्स जो मुझे कमेंट्स या पर्सनली किसी न किसी द्वारा पूछा गया है, मैंने उन्हें भी शामिल किया है इस वीडियो में, ताकि आप में से किसी और को भी सेम डाउट या कंफ्यूजन हो तो मदद हो जाए। इसलिए सबसे पहले अगर आपके पास सोनी लिव एप्लीकेशन डाउनलोडेड नहीं है तो प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कर लें और अपडेट कर लें और ऐप में मोबाइल से ही लॉगिन करें, क्योंकि केबीसी की टीम आपको कांटेक्ट उसी मोबाइल नंबर पर ही करेगी। फिर ऐप पर ये होम स्क्रीन का पेज दिखेगा, इसे स्क्रॉल अप करें, यानी ऊपर की तरफ पेज को ले जाएंगे तो आपको यहाँ पर ये play along and registration section में फैमिली वीक स्पेशल रजिस्ट्रेशन का बैनर दिखेगा। इस पर क्लिक करें और फिर अपनी सुविधा अनुसार हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में से किसी एक को चुनें। ये लाइव रजिस्ट्रेशन आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। पहले अपना रजिस्ट्रेशन करना है खुद का, जो जो भी पूछा जाए भरते जाएं या क्लिक करते जाएं और फिर आगे बढ़ते जाएं और अंतिम में दर्ज कर दें। जैसे आपका नाम, email ID, mobile number, gender, age, कहाँ रहते हैं, ग्रेजुएट हैं, आपका व्यवसाय वगैरह वगैरह जो भी पूछा जाता है। और इसी तरह अब फैमिली मेंबर की इंफॉर्मेशन भी आप भर लें। यहाँ पर फैमिली मेंबर की इंफॉर्मेशन में आपको आपके फैमिली मेंबर की इंफॉर्मेशन देना है, उनका नंबर, उनकी ईमेल आईडी वगैरह वगैरह सब कुछ उनका दर्ज करना है। अब आप फैमिली नंबर टू के सेक्शन पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर दूसरे फैमिली मेंबर की सारी जानकारी फिल कर दें उसी तरह, और फिर आपके सामने ये रजिस्ट्रेशन क्वेश्चन आ जाएगा, उसके आंसर पर क्लिक करके दर्ज कर दें। इस तरह आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की डेट सोलह से छब्बीस अगस्त बता दी है, क्योंकि कल तक T&C में ये डेट सोलह से बाईस अगस्त तक बताई गई थी। अब शायद छब्बीस अगस्त तक रजिस्ट्रेशन के क्वेश्चन आएंगे तो हम देखते चलेंगे। और यहाँ पर ये भी लिखा है कि फैमिली मेंबर वन और टू को भी पंजीकरण करने के लिए प्रोत्साहित करें। तो मैंने जब अपने फैमिली मेंबर वन के मोबाइल में जाकर रजिस्ट्रेशन करने की कोशिश की तो उनका ऑलरेडी रजिस्टर्ड बताया गया नंबर, तो हो सकता है वो जानकारी सही हो तो रजिस्ट्रेशन हो गया हो, आप चेक कर सकते हैं। और अब कुछ एक डाउट्स जो मुझसे पूछे गए मैंने वीडियो में शामिल किए हैं, जैसे क्या फैमिली वीक के लिए सब्सक्रिप्शन लेना होगा? तो नहीं, बिल्कुल नहीं। विदाउट सब्सक्रिप्शन भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और प्ले अलोंग खेलने के लिए भी सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। और किसी ने पूछा कि फैमिली वीक में तीन मेंबर ही जा सकते हैं क्या, दो नहीं जा सकते? तो हाँ, इसमें तीन मेंबर ही जा सकते हैं। दो मेंबर पहले कभी किसी सीजन में आपने जोड़ी स्पेशल आया था वो देखा हो तो उसमें थे, इसमें फैमिली स्पेशल आया है इस बार, तो इसकी T&C के अनुसार एक रजिस्ट्रांस और फिर उसके साथ दो फैमिली मेंबर होंगे हॉर्स वो फैमिली मेंबर आपके कोई भी हो सकते हैं, दूर के रिश्तेदार भी हो सकते हैं, पर रिश्तेदार जरूरी है, दोस्त वगैरह नहीं चलेंगे। और किसी का सवाल था कि उनके फैमिली मेंबर के पास तो स्मार्टफोन नहीं है, तो कैसे रजिस्ट्रेशन करें? तो आपके फैमिली मेंबर के कॉलम में उनकी पूरी इन्फॉर्मेशन भर दें और किसी अन्य स्मार्टफोन पर जाकर उनके फ़ोन नंबर से सोनी लिव ऐप में लॉगिन करके देखें तो वो रजिस्टर्ड होंगे शायद, चेक कर ले आप। और किसी भी फ़ोन द्वारा आप उनके फ़ोन नंबर और मेल आईडी से सोनी लिव ऐप में लॉगिन कर ले कम से कम। और किसी का सवाल था कि पहले दिन पहले क्वेश्चन का अगर आंसर नहीं दिया है तो क्या दूसरे दिन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं? तो हाँ, आप दूसरे दिन भी रजिस्ट्रेशन की शुरुआत कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन के दौरान किसी दिन आप भूल भी जाते हैं तो भी अन्य दिनों पर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन मेरे अनुसार हर दिन आंसर दिया जाए तो कॉल आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे सेकेंड राउंड के, क्योंकि कॉलिंग हर दिन की वैलिड राइट एंट्री में से रैंडम सिलेक्शन द्वारा किया जाता है। तो हर दिन रजिस्ट्रेशन करिए, याद रखकर। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह केबीसी की जानकारी और एजुकेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें और ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें। Thank you so much.